हेलो स्टूडेंट्स, तो आज मेरे हाथ में Parivesh नाम की किताब है Class eight स्टूडेंट्स के बच्चों की। तो ये Hindi की किताब है और इसका चैप्टर ग्यारह Manawata Hi Vishwa Satya है ना, ये आप देख सकते हो, जो एक बड़ी अच्छी सी बड़ी प्यारी सी कविता है। तो इस कविता के Solutions हम लोग आज करने वाले हैं, है ना। तो लेफ्ट साइड में मैंने चैप्टर का पेज दिखाया है, राइट साइड में मैंने Solutions दिखाया है। और देखो यहाँ पर लिख रखा है आपको याद दिलाने के लिए कि जिन स्टूडेंट्स ने मेरा चैनल Newagecoaching अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो जल्दी से इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो हम लोग क्वेश्चन के पेज को देखते हैं, साथ साथ में सारे के सारे उत्तर को, सारे के सारे आंसर्स को भी मैं पढ़ करके भी समझाऊंगा। सो here it is, ये आ गए हम लोग क्वेश्चन के पेज पर। तो कविता बोध सेक्शन में पहला सवाल क्या है, हम लोग देख सकते हैं कि ये ऑब्जेक्टिव वाला क्वेश्चन है। ऑब्जेक्टिव कह सकते हैं क्या, ओरल, एक एक वर्ड का। अच्छा, तो पहला सवाल है, कवि धरती का आंचल कहाँ फहराना चाहता है? इसका जवाब है कि पृथ्वी के अलावा और भी ग्रहों और उपग्रहों पर कवि धरती का आंचल फहराना चाहता है। अगला सवाल है, कवि ने सभी देशों के लोगों को निकट लाने के लिए क्या उपाय बताया है? लोग एक दूसरे से भेदभाव ना करें, विरोध ना करें, सभी देश मिल जाएं और भू राष्ट्र का निर्माण हो, है ना। ये उपाय बताया कवि ने सारे देशों को एक दूसरे के निकट लाने के लिए, सारे देश के लोगों में अपनापन बढ़ाने के लिए। अगला सवाल है कि इस कविता का मुख्य संदेश क्या है? इस कविता के साथ जो मैसेज दिया जा रहा है, है ना, संदेश दिया जा रहा है हम सब लोगों को, वो क्या है? तो इस कविता का मुख्य संदेश इस पृथ्वी के सभी लोगों के लिए है कि सब भेदभाव और विरोध का त्याग कर मानवता, सद्भावना, विश्व बंधुत्व और सहयोग की भावना के साथ जिएं, है ना। बहुत बड़ा मैसेज है कि सब में कोई भी डिस्क्रिमिनेशन ना हो, कोई भी एक दूसरे का विरोध ना करे, मानवता की बात हो, सद्भावना की बात हो, विश्व बंधुत्व, है ना, सारे लोग एक दूसरे को भाई भाई के जैसा सोचे, एक दूसरे का हेल्प करें। तो ये बहुत बड़ी बात उम्मीद की है, बहुत बड़ा संदेश दिया है कवि ने। लिखित सेक्शन में आते हैं जहाँ पर हमें शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। आ, पहला क्वेश्चन है कि धरती को स्वर्ग किस प्रकार बनाया जा सकता है? तो धरती को स्वर्ग किस प्रकार बनाया जा सकता है भाई? अगर पृथ्वी के सभी देशों के लोग मानवता, सद्भावना, भाईचारा और सहयोग की भावना से जिएं, भेदभाव और विरोध ना हो, मिलकर के वैज्ञानिक और सांस्कृतिक विकास करें, अन्य ग्रह उपग्रह पर अपना झंडा फहराएं और पृथ्वी पर सुख संपदा और शांति हो तो धरती स्वर्ग जैसी हो जाएगी, है ना। ये जवाब है। दूसरा सवाल है, मनुष्य के लिए कौन सा क्षण महत्वपूर्ण है? तो मनुष्य के लिए वो क्षण महत्वपूर्ण है जब अंतरिक्ष में रॉकेट भेजना संभव हो गया और मानव निर्मित सैटेलाइट्स एस्टैब्लिश करना संभव हो गया और मनुष्य ने रॉकेट की मदद से चांद पर जा कर के अपना झंडा फहरा दिया। तो ये सारे के सारे मोमेंट्स जो हैं बड़े स्पेशल हैं, बहुत महत्वपूर्ण हैं, है ना। ग, कवि की इच्छा क्या है? क्या है कवि की इच्छा? तो कवि की इच्छा है कि धरती के सभी देशों में एकता, मानवता और विश्व बंधुत्व हो, कोई भी भेदभाव ना हो। लोग ना बोलें कि वो अमेरिकन है, वो जापानी है, वो चाइनीज है, ऐसा ना हो, है ना। आ, वो फिर जो होता है ना रेसिज्म, गोरे काले वाला भेद, वो भी ना हो, अमीर गरीब वाला भी ना हो। सभी मिलकर के पृथ्वी को वैज्ञानिक तकनीक का उपयोग करके स्वर्ग बनाएं, यही संदेश है, यही इच्छा है कवि की, है ना। ओके। घ, मनुष्य ने किन बंधनों को तोड़ करके कहाँ तक अपनी पहुंच बनाई है? ये है इसका जवाब कि मनुष्य ने दूरी और समय के बंधनों को तोड़ करके अंतरिक्ष ही नहीं बल्कि चांद तक अपनी पहुंच फिलहाल बनाई है। आगे उन्होंने अभी आ, मार्स पर रॉकेट तो भेजा है, लेकिन वहाँ पर मैंड मिशन अभी नहीं भेज पाए हैं। तो किस चीज़ का बंधन है इसमें? दूरी और समय का बंधन, कि भाई मार्स कितना दूर है, मून कितना दूर है यहाँ से, फिर भी मनुष्य अपने रॉकेट से वहाँ पर पहुँच पाया और वहाँ तक पहुँचने वाला समय कितना ज़्यादा लगता है। तो इन दोनों ही बंधनों को मनुष्यों ने तोड़ा है। अब हम लोग लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस को सॉल्व करना शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि विज्ञान का संपूर्ण विकास किसके कल्याण के लिए होना चाहिए? तो विज्ञान का संपूर्ण विकास मानव जाति और प्रकृति के कल्याण के लिए होना चाहिए। अभी भी कई देश के नागरिक भूखमरी, अशिक्षा और स्वास्थ्य संबंधी गंभीर समस्याओं से जूझ रहे हैं, है ना। और ये समस्याएं विज्ञान से ही सॉल्व हो सकती हैं।
है ना, कि साइंस और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल लोग हथियार बनाने के लिए, मिसाइल बनाने के लिए, ड्रोन बनाने के लिए ना करें, जबकि उसका इस्तेमाल लोगों की मेडिकल फैसिलिटीज़, है ना, खाने के अनाज का ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन हो, लोग ज़्यादा पढ़े लिखे हों, हम दूसरे ग्रहों पर, दूसरे उपग्रहों पर जा सकें, इसकी बात होनी चाहिए। साइंस और टेक्नोलॉजी का पॉजिटिव इस्तेमाल होना चाहिए। दीर्घ उत्तरीय question, long answer type questions में अगला सवाल आपका ख है इसके बारे में कि जीवन पद्धतियों के भेद किस प्रकार हो सकते हैं। जीवन पद्धति का मतलब है लाइफ स्टाइल। तो दुनिया में लोगों की लाइफ स्टाइल में काफ़ी सारा डिफरेंस है ना, बिल्कुल। तो इसका जवाब है कि पहनावे, खान पान, ऊंच नीच जैसे भेदभाव जीवन पद्धतियों में देखने को मिलते हैं। अतः उपरोक्त भावों से दूर रह करके एवं विश्व बंधुत्व की भावना अपना करके सब एक हो सकते हैं। ओके। ग, मानव युगों से क्या सपना देख रहा था और वो कैसे साकार हुआ? तो मानव युगों से चंद्रमा पर जाने का सपना देखा था। साथ ही ये भी कि ग्रह उपग्रह पर धरती का श्यामल आंचल फहराया जाएगा। तो मानव ने ये सपने विज्ञान की प्रगति से साकार किए हैं। घ, ये धरती सुख और संपदा से कैसे संपन्न होगी? ऐसा तभी हो सकता है जब मानव अपने विकास को धरती के हित के लिए प्रयोग करे। विज्ञान के विकास को मानव या धरती की क्षति के बजाय मानव कल्याण और धरती की रक्षा में प्रयोग करे तो ऐसा हो सकता है। अगला क्वेश्चन कि कविता से पंक्तियां चुन करके लिखना है जिसका अर्थ दिया हुआ है। तो ये क्वेश्चन मैं आपको लेफ्ट साइड में अभी दिखला देता हूं, फिर हम लोग इसका आंसर भी पढ़ेंगे, है ना। ओके, तो कविता की कौन सी पंक्तियां दी गई हैं वो हमें लिखना है, और लेकिन उन पंक्तियों के अर्थ लिखे हुए हैं। सभी देशों के मनुष्यों को परस्पर विरोध समाप्त कर एक दूसरे के पास आना चाहिए। तो ये अर्थ किन पंक्तियों का है? ये अर्थ इन पंक्तियों का है जिसमें लिखा है कि भेदभाव विरोध शांत कर निकट आए सब देशों के जन। ये पहले का उत्तर हो गया। दूसरा अर्थ यहाँ लिखा है कि मनुष्य अन्य ग्रहों पर पहुँच करके धरती जैसी हरियाली और जीवन का संचार कर दे।
तो ये अर्थ इन पंक्तियों के हैं कि फहराए ग्रह उपग्रह में धरती का श्यामल आंचल, है ना। ओके, अब अगला क्वेश्चन है कि पठित गद्यांश को पढ़ करके प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो गद्यांश यहाँ पर लिखा हुआ है, पद्यांश, कविता की पंक्तियों को हम पद्यांश कहते हैं और कहानी की पंक्तियों को गद्यांश कहते हैं। चंद्रलोक और अंतरिक्ष में मानव ने किया पदार्पण, छिन्न हुए लो देश काल के दुर्जय बाधा बंधन। दिग्विजयी मनुसुत निश्चय कितना महत्वपूर्ण यह क्षण, भेदभाव विरोध शांत कर निकट आए सब देशों के जन। अच्छा, तो अब इसमें पहला सवाल ये है कि मानव ने कहाँ प्रवेश किया है? तो चंद्रलोक और अंतरिक्ष में मानव ने प्रवेश किया है। मानव ने कौन से बंधनों को तोड़ा है? मानव ने देश काल, समय और दूरी के दुर्जय बाधा बंधनों को तोड़ा है। ये इसका उत्तर हो गया। ग, कौन से अवसर को मनुष्य की दिग्विजय बताया गया है? तो मनुष्य के द्वारा चंद्रलोक और अंतरिक्ष में जाने के अवसर को कवि ने दिग्विजय बताया है, है ना। साथ ही कवि ने संपूर्ण धरा के लोगों के द्वारा आपसी भेदभाव दूर कर विश्व बंधुत्व की भावना के साथ जीवन पथ पर अग्रसर होने के अवसर को भी दिग्विजय होना बताया है। अच्छा, अब जैसे ये जो पद्यांश है, कविता का जो ये अंश है छोटा सा, इतना बड़ा, इसके लिए आ, क्या बढ़िया सा टाइटल लिखा जा सकता है जो जस्टिफाइड हो, सुटेबल हो। तो हम लोग इसके लिए टाइटल लिख सकते हैं वसुधैव कुटुंबकम, या हम लोग इसके लिए दूसरा टाइटल भी सजेस्ट कर सकते हैं मानवता परम धर्म। तो स्टूडेंट्स, इसके साथ ही आपके इस चैप्टर का सॉल्यूशन खत्म होता है। हम लोग फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में, जिसमें आपके चैप्टर का explanation हो सकता है, समरी हो सकती है और क्वेश्चन आंसर Solutions भी हो सकते हैं। जाने से पहले फिर से एक बार कहूँगा कि मेरा चैनल Newagecoaching, आप सब इसे लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, है ना। और आने वाले समय में इस पर आपको काफ़ी सारे वीडियो मिलने वाले हैं आपकी स्कूल की किताब के टेक्स्ट बुक के। ऐसा नहीं है कि सिर्फ Parivesh Hindi की किताब का ही सॉल्यूशन से लेकर के आऊँगा, है ना। मैं आप पर जी के, एस एस टी और इंग्लिश के भी Solutions लेकर के आऊँगा। बस थोड़े दिन का इंतज़ार है। So thank you for watching. Happy learning with New Age Coaching.